PCS current news में अभी की खबर है शिवाजी महाराज का Wagh Nakh हथियार। हाल ही में शिवाजी महाराज का Wagh Nakh हथियार लंदन के अल्बर्ट संग्रहालय से मुंबई लाया गया है। चलिए अब जानते हैं Wagh Nakh हथियार के बारे में। यह Wagh Nakh हथियार बाघ के पंजे के आकार का है। बता दें कि इस Wagh Nakh हथियार का सतारा में प्रदर्शन किया जाएगा। गौरतलब है कि Wagh Nakh हथियार को लंदन में विक्टोरिया और अल्बर्ट संग्रहालय के साथ हुए समझौते के अनुसार 3 साल तक महाराष्ट्र में प्रदर्शित किया जाएगा। ऐसा माना जाता है कि शिवाजी महाराज ने वर्ष 1959 में बीजापुर सल्तनत के सेनापति अफजल खान को मारने के लिए Wagh Nakh का इस्तेमाल किया था। चलिए अब जानते हैं शिवाजी महाराज के बारे में। इनका जन्म 19 फरवरी 1630 को वर्तमान महाराष्ट्र राज्य में पुणे जिले के शिवनेरी किले में हुआ था। इन्होंने वर्ष 1645 में पहली बार अपने सैन्य उत्साह का प्रदर्शन किया, जब किशोर उम्र में ही इन्होंने बीजापुर के अधीन तोरण किले पर सफलतापूर्वक नियंत्रण प्राप्त कर लिया था। बता दें कि शिवाजी को 6 जून 1674 को रायगढ़ में मराठों के राजा के रूप में ताज पहनाया गया। इन्होंने छत्रपति, शाक कार्ता, क्षत्रिय कुलवंत और हैंदव धर्मोद्धारक की उपाधि धारण की थी। गौरतलब है कि शिवाजी द्वारा स्थापित मराठा साम्राज्य समय के साथ बड़ा होता गया और 18वीं शताब्दी की शुरुआत में प्रमुख भारतीय शक्ति बन गया। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। 1. हाल ही में शिवाजी महाराज का Wagh Nakh हथियार लंदन के अल्बर्ट संग्रहालय से मुंबई लाया गया है। 2. शिवाजी महाराज को 6 जून 1674 को रायगढ़ में मराठों के राजा के रूप में ताज पहनाया गया। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल 1, बी केवल 2, सी 1 और 2 दोनों, डी न तो 1 और न ही 2। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।